हमारे राष्ट्र के गौरव शिरी केमपे गोड़ा जी आपके चर्णों में कोटी कोटी प्रणाव महात्मा गांधी जी ने राष्ट्र का निर्मान किया बशावा जी ने समाज को सुधर विश्वे सुरया जी ने हमारा मार्दर्शन किया सभी जाती धर्म और भाषा के लोग एक साथ जी हैं ये सोच कर आपने बैंगलूर शहर को बसाया आपके बसायवे शहर के रक्षा करना हम सब का फर्ज है आपका आशिरवाद हम सब पर सदेव बना रहें ये चलचित्र आपको समर्पित है देखिए ये श्याम स्वामी सरकार को अप्लिकेशन देकर चुप बैठने वाला नहीं है जब तक सरकार मेरा काम नहीं करेगी मैं चुप नहीं बैठूँगा मैं किसी से भी डरने वाला नहीं हूँ श्याम स्वामी का जिस तरह से मर्जर हुआ और जो सुबूत और गवाह पेश किये गए उनका अपस में कोई संबंध नहीं संबंध है माई लॉड आर्टी आई के तहकिकात के मुताबिक जो सबूत हमें मिले हैं उससे साफ सावित होता है ब्रष्ट मंत्री लोग ब्रष्ट अधिकारी लोग डेवलपर्स बिल्डर्स सिर्फ इतना ही नहीं हाल हिमें बने सचेव सुब्रमनेम जी भी इस केस में शामिल है ऐसा इसमें साफ दर्ज है औबजेक्शन फो दिस मेरे मुवक्किल पर जितने भी इल्जाम लगे हैं वो सरासर बेबुनियाद है और गलत है यह इल्जाम बेबुनियाद हर्गिस नहीं है मेरी बातों को छुटलाने के लिए आपके पास कोई पक्का सबूत है क्या सच्चाई जानने वाले एक ही शक्स थे श्याम स्वामी उनका दिहांद हो गया उस हाथसे में वो हाथसा नहीं था मेरे दोस्त वो एक हत्या थी तहकीकाथ से यह साबित हो चुका है कि वो एक हाथसा था चवालिस हजार एकड़ जमीन जो सरकारी है और वो सरकार के पास रेजिस्टर्ड है उसे सरकार को कबजे में लेना ही होगा शहर में जो इस वक्त क्रिमिनल एक्टिविटी चल रही है उसे रियल स्टेट माफिया सपोर्ट कर रहा है लेकिन प्रफेशनली इस बिल्डर डिवलपर ये सारी बाते पहले याद क्यों नहीं आई इनको हमारे सारे मंत्रियों पर जब ये इलजाम लगाते हैं तब भी ये कहते हैं कि ये बिल्डर हैं डिवलपर हैं भविश में ऐसी घटनाएं दुबारा ना हो इस बात के मद्दे नजर। इस केस को तत्हीन और निराधार मानते हुए ये अदालत इस केस को यही बरखास्त करती है। मैं धर जाओंगा क्या? CBI का नाम लेने से तुम्हें लगता है मैं काप जाओंगा क्या? तुम मेंसे कोई भी मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता है। इस स्टैचू को यहां से हटवा दूगा याद रखना। हिस्ट्री पढ़ने में अच्छा लगता है। क्रियेट करने में नहीं। हिस्ट्री क्रियेट नहीं होता है। रिपीट होता है। सच्चाई है तो वो खुद ही आएंगे। तब तक सास ले सकते हो तुम लोग। उसके बाद अंतनिश्षित है। अच्छाई है। तुम पहुच्छाई है। तक तुम होट। वंडर हाओ पीपल आ लिविंग इयर। टीश्यू पर गाडी में हैं नोट समत पोची लुक। मेरे लिए दोनों बराबर हैं। अच्छाई पोच्छाई है। जातिव होट। वρι्पाया सब तुम पॉंच्छाई पुच्छाई ह। यहां सब तुम्हा इंतजार कर रहे हैं। तुम पॉंच्रीट। वलकॉम। है डाड। कैसे है मेरी बिटिया॥ यह लोग गुट तौ जी आप देटी यजमान अब तो सब लोग आ गये हैं अब पूजा शुरू की जाए एक मिनिट रुकी है कोई और भी आने वाला है कोई और कौन सी ये मारे हैं क्या येस चैलेंजिंग मैन आप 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 ताओ जी इस मजदूर के लिए आपने मुझे वेट करवाया इसके हाथ से भूमी पुजन करवाएंगे देखो बेटा पकवान में हलवाई का गुण देखा जाता है संगीत में संगीत कार का हुनर देखा जाता है उसी तरह हमारे बिजनस में मिस्तरी के हाथों का हुनर देखा जाता है बिजनस चलाने के लिए हाथ की नहीं दिमाग की जरुरत होती है और उसके लिए एजुकेशन चाहिए हमारे पूर्वजो ने हमें ये शिक्षा दी है पता है वो क्या है आज जो मजदूर है वहीं कल मालिक बनेंगे तेरे अंदर इतना घमंड तो मुझे सिखाएगा यह इसका घमंड नहीं है बेटा संसकार है जो इसके खोन में है यहीं सब लेक्षर आप मुझे मत दीजिये प्लीज हम पसीना बहा कर पैसा कमाते हैं और आप उसी पैसे से अपना पसीना पोछ रही है अच्छा है एई मैं सिर्फ टॉलर्स की ही वाल्यू करती हूँ यह रूपे मेरे लिए कोई माइन नहीं रखते हैं मैं कहने वाले कितने आये और कितने गए हमारे देश में पैसे को लख्ष्मी मानते हैं और नारि को महालक्ष्मी मानते हैं जो संसकारों को भूल गया वो धूल में मिल गया याद रखना चलता हूं सब मेडम यह क्या चीज है यह आपको धीरे-धीरे समझ में आएगा मैं देश-विदेश घूंग कर आई हूँ ऐसे लोगों को हमिल करना जानती हूँ इस संसार में कतुब मिनार चार मिनार जैसे एक ही पीस है ना उसी तरह हमारा गुरू भी सिंगल पीस है मास्टर पेस उसको सिर्फ देख सकते हो छू नहीं सकते हाई वोल्टेज सेखा ना मैडम सब लोग तुम्हारे ताउजी के घुलाम है वो अभी-भी कह कर गया है ना आज जो मजदूर है वो कल का मालिक है इसलिए कभी भी उसे मालिक बनने का मौका मत दीजिया मैडम जो मुझसे टकराता है वो खाक में मिल जाता है बलाई दो निवाला खाओ मा के हाथ से खाने पर पेट भर जाता है यही है, यही तो है मा का प्यार बेलकुल करक्ट बोला यार अगर तुझे बाहर से पूरी ठाली भी मिल जाए ना तो भी उसमें मा के निवाले का मज़ा नहीं है अरे आप चुब भी रहेगा तुम सब मेरी ही तो बच्चे हो मा को क्यों पर रिशान कर रहा है इनकी छोड मेरे लिए बहु कब लाएगा ये बता दे ये लोग भी तेरी शादी का इंतजार कर रहे हैं तुम भी गुमा फिरा क लेकिन इसके खुश होने में थोड़ा सा फर्क है वो क्या है इससे लड़की देने के लिए कोई भी आगे नहीं आता और इन जनाब के पिछे लड़कियां पड़ी रहती लेकिन ये उनको खास नहीं रहती वे चारे ये बुड़े होने तक क्या तेरी शादी का इंतजार कर का एक टाइम होता है टाइम करुणा करुणा ले तु यहां बैची है भले ही तु भगवान की पूजा करी या ना करे लेकिन इन परिंदों की सेवा करता तो कभी नहीं भूलती मेरे लिए ये काम पूजा से बढ़कर है वो केसे पूजा करके हम अपने लिए जो मांगते हैं वो बात पता नहीं भगवान तक पहुंशती भी है या नहीं लेकिन ये बेजुबान पक्षी जब हमारे लिए दुआ मांगते हैं तो भगवान उसे पूरी किये बिना नहीं अच्छा, तो इनकी दुआ में इतनी ताकत होती है। और नहीं तो क्या, जो इनसे प्यार करते हैं, ने पालते हैं, उनके लिए ये सच्छे दिल से दुआ मांगते हैं। बिना लालज के निस्वार्थ होते हैं ये सब। जानवर और पक्षियों को जिस घर में पाला जाता है, उस घर में कभी दुख नहीं आता। तुम्हारे जैसे दयालो लड़के को कोई अच्छा सा लड़का मिले, ये पक्षे यहीं दुआ कर रहे होगे। वो तो है, मुझे एक अच्छा लड़का मिल भी चुका है, वो भी मेरी ही तरह जानवर और पक्षियों से बहुत प्यार करता है। मंत्री जी, अब अपना काम पे जिजग प्रारम कीजिए। जो है क्या। बड़ी बड़ी इमारते और बांद बनाते समय ऐसे ही मनुष्य की बली जरूरी है। बली देने से चाहे कैसा भी भूकम पाए। इमारत हो या बांध वो अपनी जिगे से कभी नहीं हिलता है। और साथ में हमें भी कोई नहीं हिला सकता स्वामी जी। हाँ। RDX जाए बहकाली। नमस्ते भाई। अभी अभी पनी देकर आपकी आज्या का ही इंतजार कर रहा था था नहीं आपका फोन आया। आज्या देने के लिए मैं कोई भगवान नहीं डॉन हूँ। मैं डील देता हूँ। कौन सा डील। कैसीनो डील। कैसीनो डील। लास वेकस में और मकाव में जैसा है। उसी तरह से बैंगलोर में कैसीनो बनाने के लिए हमारे पास एक ओफर आया है। बो लो आडिया। सिटी सेंटर के पास मुझे एक बड़ा प्लॉट चाहिए। बड़ा प्लॉट बतलब कितना। अराउंड 30 एकर्स। 30 एकर्स। सिटी सेंटर के पास। कहा है भाई। किसीनों किसी तलाब को भरना पड़ेगा। ऐसा करने की ज़रूद नहीं है। जो तलाब भरा है उसे इखरित दो। ठेक है। ऐसा एक तलाब भरा हुआ है। केमपा अमूदी तलाब। इसी वक्त कब जिमें ले लो। अरे अरे RDX अभी कभी श्याम स्वामी की फाइल को आगे बढ़ाओ आगे बढ़ाओ ऐसे में अगर हम केमपा अमूदी तलाब में अपना हाट डालेंगे तो वह एक बहुत बड़ा इश्यू बन जाएगा। ना मुम्किन को मुम्किन करना, RDX की फित्रत है। मैं जो तुमसे कह रहा हूँ, सिर्फ वही करो। मजदूर थी ना। गायब हो गई तो क्या हो गया। जा ना, इंजिनियर के पास या सुपरवाइजर के पास देख, गुल्चर्रे उड़ा रही होगी। साब, वह वैसी नहीं है साब। तुझे कैसे पता। साब, आप अफसर होकर भी कैसी कैसी बाते करते हैं साब। नहीं, मजदूरों को सेल्यूट दे कर इज़द देनी ह ही पड़ेगी। तुमको ये वर्दी पबलिक की सेवा करने के लिए मिली है। उन पर राज करने के लिए नहीं। इज़द से इसकी कंपलेंट लिखो। एड्रेस क्या है? इसके पास ID प्रूफ है क्या? जातपात का तो पता नहीं है, दो कोड़ी के मजदुर थू? एए! इस देश में जन्में, हर एक आत्मी का एड्रेस हिंदुस्तान ही है, और उसका हिंदुस्तानी होना ही उसका ID प्रूफ है. इसके कमप्लेन लिख लो रहे, कहीं कोई डेट बाड़ी मिल गई, तो इसे दे देना जो मिसिंग होते हैं, वो सभी मरे ही मिलते हैं, तो जितने मरे वो सभी मिसिंग ही थे कहीं तुम भी इस पुलिस टेशन से मिसिंग ना हो जाओ आवाज नीची रख नडम, ये कबूतर इनको चाहिए हाई, ये मुझे चाहिए, तुम दूसरा ले लो बात करने का कोई तरीका होता है, सो हाश तुम चाहती हो, मैं रिक्वेस्ट करके तुम से भीग मांगो लुक, ये मुझे चाहिए, दस गुना ज्यादा दूंगी मैंने इसकी एडवांस में बुकिंग कराई थी, और आज सारे पैसे भी लाई हो खरीदने में ही इतनी परिशानी है, तो पालने में कितनी तकलीफ होगी ये पंची अनाज के दाने खाते हैं, पैसे नहीं खाते अगर मुझ से टकराओगी तो खाक में मिल जाओगी तुम्हें अपने दौलत का घमंड है, तो मुझे अपने सिधानतों का मैं भी जित पर आ गई हूँ देखते हूँ कैसे लेती हूँ देखिए, आप दोनों ने इस पक्षी को पसंद किया है अब ये जिसे पसंद करेगा वो इसे ले जाएगा तो देखते हैं, ये किसे पसंद करता है अब ये जिदेखिए आएएएएएए-ब भाई का फोन उठाने में तेरी नानी मर जाती है, क्या? बाद कर ले मैं हफता खाता हूँ, हलवा नहीं तूने मेरा फोन नहीं उठाया, इसका फाइन तो लगे गई, अब बात हफते से नहीं बनेगी, बोल कितना शेर देगा, कुछ भी कर ले तू, मैं तुझे कुछ नहीं देने वाला, पैसा किस से और कैसे निकाला जाता है, ये RDX जानता है, लगता है तू नहीं मानेगा, एए उसी के बिल्डिंग में उसकी पली चड़ा दो, ठीक है बाई, एई, काट का डाल दो इसको एक का बाईन किता है, जानता है, ये ये येखाथिती नहीं किता है POLए भाल किति आएम्पटार्ई झाल अइबे लग थेप fire झाल घुर में लाएंचि के भाले Read र्कूले झाल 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 है झाल Connor ओ मैं गॉड़ अम्रीश मजदोर कल की तरह तो फिर उसे बचाने आ गया हच्चा रास्ते से मेरा रास्ता सीधा रहता है टेडा मेडा नहीं एक बार सीना तानके खड़ाओ जाओ हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता तो किससे टककर ले रहा है ये पता है तुझे इंसान को देखकर मैं उसकी ताकत नहीं आखता और एक बार सीना तान लिया तो सामने कौन है वो नहीं देखता मजदूर होकर शेर का कलीजा रखता है तू एई खुन बहा कर पैसे कमाने वाले तेरे जैसे आत्मी के अंदर इतनी गर्मी है तो फिर पसीना बहा कर खुन बनाने वाले हमारे अंदर कितनी गर्मी होगी सोच ले तेरे जैसे गीड़ों की धमकियों से डरके हम सब यहां से चुप चाप चले जाएंगे ऐसा सोचना भी मत सबसे बड़ा होता है गुरू का अशिरवार और वो हमारे साथ है गुरू ने कहा है कि खुद तुम घलत मत करो और सहो भी मत तेरी एक आवाज पे तेरे भाई तेरी दूसरी आवाज पे पूरी आवाफ और तीसरी आवाज पे पूरा हिंदुस्तान जाग जाएगा यह हाथ बढ़ा तो दोस्ती करेगा और हाथ उठा तो काट के रख देगा कि खड़े खड़े मूँ क्या देख रहा है बाई की सटकने से पहले यहां से कल्टी मार ले समझा इसका हाथ उड़ गया ना तो सिधा ऑपरेशन नहीं तो क्रीमेशन वागो यहां से चलो रहे चलो ग्रेट वॉंड़फू अब यहां अब यहां अब यहां अब यहां अब यहां अब इतनी तारीफ करते हैं तो मुझे बहुत तकलीफ होती है यह तारीफ नहीं है हकीकत है स्मिता आज के बाद एड्मिनिस्ट्रिशन तुम्हारा होगा और कंस्ट्रक्शन इंचार्श अम्रिश होगा बट डाड वो तो सर यह बहुत जिम्मेदारी का काम है पता नहीं मैं इस काम को ठीक से कर पाऊंगा या शायद नहीं पाउंडेशन डालने वाले को विल्डिंग बनाने में कोई दिक्कत नहीं आती तुम्हारे पास प्रैक्रिकल एक्सपिरियंस है सच कहूं तो तुमने मेरा दिल जीत लिया है अब ना कहकर मेरा दिल मत तोड़ना मेरी डाड की जान बचाने के लिए कोई बात नहीं बट जैसे तुमने डाड को इंप्रेस किया है वैसे मुझे कभी नहीं कर सकते हों सच कहूं तो उसकी जरूरत भी नहीं है अम्रीश करूना तुम यहां कैसे और कब आई जब तुम उन गुंदों को मार रहे थे तब आई हूँ अम्रीश तुमको बड़े मालिक बुला रहे है नहीं बस अभी आया इस कभूतर के भी बुकिंग की है क्या कि वो कोई कभूतर नहीं है बाज है बार बार मुझसे उलज मत बरना अच्छा नहीं होगा बार बार तू लज रही है पुझे तुझ से उलजने में कोई एंट्रस्ट नहीं है मैं जहाँ जाती हूँ पीछे पीछे तू आती है लोग उस दिन तो तुम्हारे लिए मैंने उसकबूतर को छोड़ दिया तुमने उसे नहीं उसने तुम्हें चोड़ा था तुम्हें मैं दोबारा ऐसा माका नहीं दूगी भाई एक मजदूर ने बीच में आकर हमारे पूरे प्लान को मिस कर दिया लगता है बहुत दम है उसमें भाई आप हाँ बोल दो तो मैं बुलेट उसकी खोपड़ी में उतार दूगा उससे पहले तु उसे अपनी खोपड़ी में उतार ले तु एक मजदूर को कोली मारेगा तुझे शर्म नहीं आरे इडिएट अमारी पुलेट खाने के लिए भी हैसियत होनी चाहिए पहले वो हैसियत उसे हासिल तो कर लेने दे उसके बाद पुलेट उसके नाम करना जब तु नेक्स टाइम अटैक करेगा बले ही वो उससे ना मरे एट लीस्ट धमाका जरूर होन करुना मेरी बात तो सुनो कि मिलने आए अगवी बार नहीं आय तो नहीं आय कमसे कम एक फोन तो क्या होता देखो, तुम्हारी पढ़ाई में हमारी मोहबत दीवार न बने, इसलिए तुम यहाँ आई न, ऐसे मैं अगर मैं तुम्हें यहाँ परिशान करूँ, तो फिर क्या मतलब रहेगा, बताओ सच क्या रहे हो? ने, मैं जूड बोल रहा हूँ तुम्हारे बेना अच्छा नहीं लगता, पढ़ाई में भी मन नहीं लगता मेरा पता है तुम्हें, जब से तुम्हें देखा है कितनी खुश हो गई हूँ मैं लेकिन थोड़ा सा दुख भी हो रहा है दुख हो रहा है? वो किसलिए? और क्या, वो आ गई थी न वहाँ, चुड़ेल कहीं की, घमंडी है वो उससे देखा तब पता चला तुम उसकी कमपनी के लिए काम करते हो अच्छा तुम उससे जानती हो? जानती हो? अगर मेरा वस चली ना तो मैं उसका पुरा मून उचलू वो तो बस तुम वहाँ थे, ये सोचकर मैं चुप रह गई लो, वो तुम से भी लड़ बैठी ना? मतलब, वो तुम से भी जगड़ा कर चुकी है वो तो बार-बार चलता रहता है चलता रहता है? क्या? एई, जगड़ा मेरी मा, वो तो क्रैक है अब उसकी बातों को लेकर, तुम अपना मूर क्यूँ खराब कर रही हो, चोड़ना उस पर हमेशा ऐसी गुस्सा रहे ना मेरी शोना, एक बात बताओ, वो जब भी मुझसे मिलती है, अपने दौलत का घबन दिखा दिये हमारी शादी तक, तुम्हारा ख्याल लगना मेरा परज़ा ना? हम, हवा का रुख कब बदल जाए, और और औरत का दिमाग कब फिर जाए, उपर वाला भी नहीं बता सकता कही, क्या बात करनी है? इन तीनों को छोड़कर, आप कंप्लेंट कीजेए मैडम, क्या कंप्लेंट करूँ? और किस पर करूँ? इस काम के पीछे, RDX का हाथ है वो मलीशिया में बैट कर मैनिपलेट कर रहा है अफिसर्ज, यही है आप लोगों का मैनेजमेंट? अपने अपने एरिया को, आप लोग ही कंट्रोल कर रहे हैं न? या फिर गुंडे लोग? इस अन औरगनाजस क्राइम सिंडिकेट मैम चारों तरप से नेताओं का इतना प्रेशर आजाता है कि हम प्रॉपर एक्शन लेहीं नहीं पाते हैं मेडम हम अक्सर केस की फाइल तो तयार कर लेते हैं लेकिन गभाई के लिए कोई आगे नहीं आता देखें करनाटक अगर एक शरीर है तो बैंगलोर उसका हार्ट और हम सब उस हार्ट को ट्रीट करने वाले डॉक्टर्ज और हम जिस ऑपरेशन को शुरू करेंगे वो है ऑपरेशन केमपे काउडा देखिए बैंगलोर की सारी समस्याएं एक दूसरे से इंटरलिंक हो चुकी हैं इसलिए खास समस्याएं ढून कर उन्हें जड़ से उखाड के फेकने के लिए सही फैसले लेने की जरुवत है क्रिमिनल्स को अपनी सारी एक्टिविटीज छोड़ कर साइलेंटली सरिंडर करना होगा रियल एस्टेट माफिया का भी खात्मा करना होगा मंत्री जी अगर इससे यूँ ही छोड़ दिया तो यह हमारी जड़ तक पहुंच जाएगी सावधान जड़ तक पहुंचने के लिए मैं इससे छोड़ूंगा तभी ना मैं इसी को जड़ से उखाड कर फेंक दूंगा पड़ कर लिए टेरे जयसा बॉल बच्चन देखर वक्त गवाने वाला दिखता हूं यह मैंटर तू सिर्फ अपना ही क्यों देख रहा है यार मेरा भी देखना है तेरी जन्म कुंडली में कोई नक्षत्रे सही घर में नहीं है, इसलिए तेरा भविशे ठीक नहीं है, तेरे माबापने अपनी शादी से पहले कुंडली मिलाई थी, क्या गधे, ये अंकल की किस्मत नील है, तेरी न्यूट्रेल है, ये दोनों अनाच के दुश्मनों का कोई आगमन होने वाला है, राज यूब प्राप्त होगा, अपना संयम मत खोना, ये कौनसी दांसु लड़के रे, जो तेरे रास्ते माने के जरुरत करेगी, आ गई, आ गई, वो देखो कितनी मीठी गुलाब जामुना रही है, अहा, सुन, तेरी जो ये सुन्दरी है ना, उसे भागना यार, दोड मेरे राजा, अच्छा, मन मथा, मन मथा, मन मथा, मन मथा, मन मथा, वाओ, ये मेरे लिए जन्मी है, ये टोपी बास यहां क्यों आया, अरे, केले का छिलका, काला कैंडा, हे, एक्स्क्यूज मी, हलो, अरे, नाजुक बता रेट पूट जाएगा, Nonsense ए खोड़ खोड़ ये क्या तुम दोनों आपस में जान रो के जैसे लड़ रहे हो हाँ है ए मनमो जी किसलिए बस् ये बास्ट में पता नहीं है बस् यह लड़किया तो मेरे लिए दीविया समाने बस् उन्हें आर्थी की तरह चूके आपने आखों में लगा के मन शांत करता हूं और इसी भीक मेरी भाक्ती में यह मोटु गैल्ट कुआ गया अब तू सुन ले अच्छा बात बता मनमो जी तो इतने दिन कहा गयब था बिजनस में लगा था यार में में यह साइड में इसलिए मैं से संज्ञाने में लगा रहे तो यह सब चोड़ यहां कैसे आना हुआ बास बैंगलूर में जिस साइट में हाठ डालता हूं गड़बड हो जाती है बिजनस में बरकत ही नहीं है इसलिए आप अपने मालिक से बात करके मुझे कोई एक साइड में बिजनस अकर दिलवा दे तो मैं यहीं पर सेटल हो जाऊँगा इसे सेटल करने याओगे तो खूद अन्सेटल हो जाओगे यह बीना फाइदे के कोई काम नी करता यह तु मेरा फ्रेंड है कि फ्रेंड के रूप में मेरा दुष्मन है यह तुने इसका साथ दिया तो यह भी तेरा साथ देगा यही मतलब है बात यही है ना कि मैं अपने मालिक से बात करूंगा तुझा मेरे काम कर दो बॉस मैं यहां बैंगलूर में तुम्हारे साथ मैं क बहुत अच्छा है, थैंक यू, बैठिये ना, थैंक यू मैडम, शाम स्वामी जी की जगए आपको भीजा गया है, पूरी पावर देके भूम माफिया को खत्म करने के लिए, ये जानकर हम सब लोगों को बहुत खुशी हुई, मैंने जनता से जवादा किया है, वही निभा मैडम, हम सभी बैंगलूरू टीम नाम से एक संस्था बना कर, रियल स्टेट माफियाओं के खिलाफ जंग शुरू कर रहे हैं, कल तक हमें कोई मदद नहीं मिली थी, लेकिन आज मिलेगी ये पूरा विश्वा से, मैडम, इस मकसद में हम सभी हमेश्या आपके साथ हैं, जी शॉक लगा क्या, वो है नहीं क्या, वो का मतलब, मतलब मेरी होने वाले, किस से बात कर रहे हैं तू, माजी मेरा नाम स्मिता है, आपका बेटा जहां काम करता है उसकी उनर हूँ, बहापर, सच में बेटी, आओ, अंदर आओ, नमस्ते, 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 दिखने में तो बिल्कुल परी जैसी लग रही हो, कहीं तुझे मेरी नजर ना लग जाए बेटी, घर में आये हुए मैमान से कुई दर्वाजे पर खड़े हो कर बात करता है, जा, कुरसी ले कर आ, जा जल्दी, रहने दीजी माजी, क्यों बेटी, तुम यहां पहली बार आई हो ना, खान आजा, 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 अगर वो भी यहां होते, तो अच्छा होता है ना, अरे बेटी, वो सुभे सुभे ही काम पर निकल जाता है ना, काम में वो बहुत सिंसियर है माजी, मैं तो आक्चली आप से ही मिलने आई हूँ, मुझ से मिलने, क्यों बेटी, जाए लो, तांक्यू, आपके बेटी को देखतर ही लगता है, कि उन्हें जन्र देने वाली मा कितनी महान होगी, आप उन्हें कितनी अच्छे सांस्कार दिये हैं, ए भगवान स्टो को जलता ही छोड़ाई, उनसे तो मुझे भी बहुत कुछ सीखना है, तोझे क्या सीखना ए? उन्हें. ए झाए बहुत कुछ सीखना है, वित भी एए इलता है? मैंने सुना आप घर पर आई थी जी हां तुम सिंपल होकर भी सूप बॉब हो तुम्हारे अंदर कोई नो कोई पावर जरूर है वो पावर मुझे तुम्हारी और खींच रहा है दिल कहता है तुम्हारे बारे में सब को जान लूँ आपको अगर मेरे बारे में जानना ही था तो मेरे दोस्तों से पूछ लेती किस से पूछ थी? वो सिमेंट रेत के बीच काम करने वाले लोगों से इंसान को जब उपर आने का मौका मिलता है उसे पहचाने की नजर चाहिए लेविल चेंज होने के बाद स्टैंडर्ड बदल जाता है क्या कहा आपने? सीमेंट और रेती के बीच काम करने वाले आपके सामराज्य के बुनियाद वही लोग हैं वो नहीं रहेंगे तो आप भी नहीं रहोगे जब मैं तकलीफ में था तब उन लोगों ने मेरा साथ नहीं छोड़ा और आज मेरे पास पैसा आ गया तो मैं उनका साथ छोड़ दूँ मैं कितनी भी उचाही पर जाओं मेरा स्टैंडर्ड कभी नहीं बदलेगा मैं कहीं भी पहुंचू पक्का लोग करे रहूंगा यही तुम्हारी यही अदा मुझे बहुत पसंद है बट तुम बदल जाओ बदलने के लिए मैं कोई बिकाव सामान नहीं हूँ पैदाइशे खुद्दार हूँ मुश्किल है बदलना मतलब की बात कीजिए मजदूर को मालिक पन्ने का एक मौका दे रही हूँ अब तक बिल्डिंग स्ट्रक्चर को संभालते थे आज के बात तो इस स्ट्रक्चर को संभालोगे कमान अम्रेश बुरे वक्त में मती मारी जाती है ऐसी कहावत है लगिन न तो मेरी मती मारी गई है और ना मैं आपके साथ ये दाउं खेलना चाहता हूँ अगर मैं चाहाँ तो अच्छे अच्छे मर्दों को अपनी सामने जुका सकती हूँ मैं सिर उठा कर जीता हूँ और ये सिर जुकता है सिर्फ तीन लोगों के सामने जर्म देने वाली मा के रोटी देने वाले मालिक के और मुझे प्यार करने वाले मेरे अपनों के इतने हिमत की तुम मुझे चुक्रा रहे हो खोपड़ी घुम गई तो पक्का मवाली हूँ देश के लिए सैनिक बनूँगा जनता के लिए सेवक बनूँगा लेकिन तुम्हारा घुलाम कभी नहीं बनूँगा देखो दूसरों के रास्ते में काटे बहोगी तो लहु लु नहीं है मैं गिरने वाला मर्द नहीं हूं गिराने वाला हूं जो चीज मुझे नहीं मिलती वह किसी को नहीं मिलती चीज और इंसान में क्या फर्क है पहले ये तो समझ लीजिए देना या नहीं देना बात की बात है जाते जाते एक बात समझाता हूं जो औरत अपनी मर्यादा नहीं जानती है वो स्याप जी अभी काम पूरा होना बाकी है आप पहले से ही पूजा क्यों करवा रहे हैं ऐसे मोहर्त के लिए हमें दो साल तक इंतजार करना पड़ेगा इसी लिए हमारे मालिक आज ही पूजा करवा रहे हैं यह जमान अक्षत पूरे घर में विखेर दीजिए अंब्रीश जाओ चारों तरफ अक्षत विखेर दीजिए ठीक है रुक जाओ हम पूजा करते हैं ताकि कोई बुरी ताकत अन्होनी या बुरी बलाए अंदर ना आ सके और तु अंदर चला जा रहा है निकल यहां से क्या जिस बिल्डिंग को हमने बनाया है उसमें हम पैर नहीं रख सकते यह हमारी है हमारी नहीं मेरी है मज़दूरी के पैसे तुझे मिल चुके हैं टेलर शर्ट जरूर सीलता है लेकिन वो से खुद नहीं पहनता आपकी वज़े से इतना सिर चड़ चुका है कंपनी का उनर यह है या मैं हूँ इसके हाथ से पुझा नहीं हुई तो क्या बिल्डिंग गिर जाएगी या पिर हमारा काम रुप जाएगा अम्रीश अगर तुम में जरा सभी स्वाभी मान है तो अभी के भी नौकी छोड़ दो अगर तुम ही काम छोड़ देगा तो हम यह आ रहेकर क्या करेंगे हम सब भी काम छोड़ देंगे देख अम्रीश आधा खाना खाने से सेहत नहीं बनते और काम अधुरा छोड़ने से काम नहीं पुरा होथा आज उसने आधे मेहीं पुझा रुप दिए है सच में वो बरबाद हो जाएगी अम्रीश ऐसी बात नहीं करते हैं तुम सभी लोग काम छोड़ दोगे तो यह मुझे अच्छा नहीं लगेगा मैं सिर्फ यह नौकरी छोड़ रहा हूं यह कॉलनी नहीं ए अम्रीश तु अपने अपको समझता क्या है हां तुझे बराबरी में बैठाना चाहा तो तु तो सिर्फर ही जा बैठा एई आफ्ट रॉल तु एक मजदूर है मामुली मजदूर तुझे जूती के नीचे ही रहना है सिंदेगी भर भी महनत करेगा न तब भी इतना भी उपर नहीं आपाएगा चोटी-चोटी गलियों में घुमने वाले रास्ता भटक जाते हैं लेकिन मैं हाइवे पे चलने वाला हूं मैं बरबाद हो जाओंगा लेकिन घुलाम नहीं बनूंगा तुम्हें एक बात समझाता हूं इंसान भले ही कितना उपर चला जाए भले ही वो बातलों की उचाई पर बिल्डिंग खड़ी कर दे पर आखिर चलने के लिए उसे जमीन पर ही आना पड़ता है ये मत भूलना एई बहुत बड़ी बड़ी बाते कर रहा है ना अगर तुझ में हिम्मत है तो सर्फ एक बिल्डिंग बना के दिखा दे अरे हिम्मत तो मेरे नसनस में भरी हुई है और चैलेंज को तो मैं एक खेल की तरह लेता हूँ लेकिन चैलेंज भी उसी का एकसेप्ट करता हूँ जो मेरे बराबर का हो मेरी बिल्लिंग बनाने की बाद को छोड़ तुम अपने डैड और ताओ के सहारे के बिना अगर ये बिल्लिंग बना सको तो बना कर दिखाओ मेरा कॉन्फिडेंस खोकला नहीं है इस संसार की सारी औरतों को एक ही बीमारी है मरदानी शौन मैं जीत कर दिखाओंगा भले ही ये शब्द मेरे हैं लेकिन सिखाए हैं मेरे गुरु जी ने उन्होंने जो मुझे रा दिखाई है मैं उसी पर चल के दिखाओंगा नीचे उतारो मुझे अम्रीश माफ किजिए सर आपने विश्वास से मुझे काम सौपे थे कंपनी की जिम्मेदारी भी दी थी लेकिन मैं आपको भी ना बताये छोड़ा है माफ करने वाला मैं कौन होता हूँ बेटा वो तुम हो तुम्हारी काबिलेत को जाने बिना ही उसने तुम्हारी बेज़ज़ती कर दी पर हां तुमने भी इट का जवाब पत्थर से दिया और इस बात से मुझे बहुत खुशी हुई रोटी देने वाला हाज जब बेज़ज़ती करे तो ऐसा करना ही पड़ता है सर सर एक बिल्डिंग बनाने में एक फाइफ स्टार होटल बनाने में एक मॉल बनाने में इतना ही क्यूँ एक छोटा घर बनाने के लिए भी मज़़ूर लगता है और उसके बाद वो आशुद्ध हो जाती है मैंने सही कहा ना सर बेश अकम्रीश इसलिए उस घमंड की पुतली को मैं एक अच्छा सबक सिखाना चाहता हूँ मतलब मैंने खुद की एक कमपनी खोल कर बिल्डिंग बना कर बिजनिस करने का फैसला किया है क्या गुड जिस चीज की भी जरूत हो ना तुम्हें बिना संकोच के मांग लेना मेरी ताकत मेरे गुरू है और मेरी दौलत ये मेरे अपने है सिर्फ आपका आशिरवाद चाहिए सर बाकि सब ये संभाल लेंगे लो गंटी भी बजगई इससे शुब समय और क्या हो सकता है वो सब तो ठीक है लेकिन बिल्डिंग बनाने के लिए प्लॉट कहा है वो काम तुम्हारा फ्रेंड करेगा अमरेश एक NRI प्रॉपर्टी है वो नागारेडिक गैंग वाले उसे कैप्चर करने वाले हैं उन्हें फेस करके लिटिगेशन को क्लियर कर लेंगे तो पॉजेशन दिलवाने के जिम्मधारी मेरी क्यों बै? हमारे इलागे में तूरे कदम रखा? तो उस दिन वो तेरा इलागा था वहां तेरे लोगों के बीच हम थे आज तू हमारे बीच है एवा थेदा पच के दिखा अःज थेदा ले़े सिएap सपटाम के अनूँ आपाओ減, अजने वोगों के लिदीश कर सबस्या, घख पारे वेज़गों के लिदीश नही मेरे prosमने पख्र llevar बीच है ।े पत्त् período ऩर प्लभीश घाइएशन! हुई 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 कृए कर देंगा देंगा कि प्राए सिर्ष एए, फाइट करने के लिए चाहिए ग्राउंड, बैक्राउंड नहीं तुबारा कभी टांग अड़ाने की या टकराने की कोशिश की तो सर खरबुजे की तरफ खोड़ दूगा, चल आज कल जो हमारे सामने खड़ा है, वो है सूर्य नराण और उसकी टीन, उसके लिए मेरे पास एक सोलीशन है, वो क्या है, स्मिता, सच्चाई के लिए ताउ और भतीजी, अलग अलग हो गए हैं, कैबिनेट में फाइल के अपरूबल के साथ ही कैसीनो का नेव हम रख देंगे, सूप, और टीम के बारे में क्या सोचा, उसके लिए मैंने एक एक स्टाउडनेरी प्लान बनाया, सर, यही है, इसमिता मेडम, नमस्ते मेडम, नमस्ते, ओल्ड रिनाउंड अर्किटेक बनाने का बहुत ही अच्छा मोग आया है, जो हमेशा से आपका सपना रहा है, बिल्कुल, वो क्या, कैशिनो, कैशिनो कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट, पूरा करने के जिम्मेदारी मैं आपको दे रहा हूँ, तुम अपने टैड और ताओ के सहारे के बिना, अगर ये बिल्लिंग बना सको, तो बना कर दिखाओ, डन, I accept it, but on one condition, वो क्या, होल औन सोल, टोटल वोर कॉंट्राक्ट, इंक्लूदिंग फनान्स, मेरी कंपनी ही दिखेगी, ठीक है, गेम तो शांदार है, प्लान जानदार है, प्रोचेक्ट वाली भी खुब्सूरत है, लॉक करना ही होगा, मा, भाईया, इस वक्त परिशान है, ऐसे में ये सब करने के क्या ज़रूरत थी? जी हा, मा, ऐसे समय में इसके क्या ज़रूरत थी? अरे बेटा, हमें तकलीफ है, ठीक है, लेकिन हम अपने रेती रिवास कैसे छोड़ सकते हैं? मेरी बेहना को क्या शिकायत है? भाईया? जब लड़की, मा बनने वाली होती है, तो उसकी गोद भराई करके उसे ससुराल भीज देते हैं तू तो बच्ची है, और अब एक बच्चे की मा बनेगी, तो अपना खयाल रखना है, हमेशा खुश रहना ये उसी की बिल्डिंग है मैडम हुआ, हुआ हुआ EVERY हाँ मैड़की थांकियो चलो दालियां बजाओ इसका काम कब से शुरू कर रहे हो तुम कैम्पे गोडा जैन्ती के दिन सूर्य नाराण के सामने चनता के बीच यह आप क्या कह रही है मेडम कैम्पा अमोदी ताला भडपने का वो लोग प्लान कर रहे हैं कितने नीच हैं ये लोग हमारी जगे को हडपने के लिए ऐसी साजिश जैन्ती का दिखावा करके हमसे जोडने का नाटक कर रहे हैं करने दो मेरी सोच के मताबिक वो लोग उसी दिन वहां भूमी पुजन जरूर करेंगे और हमने उन्हें उसी दिन अरेस्ट करने का प्लान किया है सभी को मेरा प्रणाम मेरे प्यारे साथियों बैंगलूर के हर एक वाड में केमपे गोडा जी की जैन्ती मनाई जा रही है लेकिन यहां उन्ही का बनाया हुआ शिरी गवी गंगाधर स्वामी के मंदीर और केमपा अमोदी तालाब के बीच में जो चल रहा है वो हास है समाज के कल्यान के लिए और जन्ता की देवा के लिए मैं हमेशा से ही तयार हूँ हमारे पूझ्य श्री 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 मदुरानंद स्वामी जी अपने आक्ष्रम की तरफ से गरीब लोगों के विकास के लिए इसको स्टेज पे खड़ा ही नहीं होने देना चाहिए था पुझ्य स्वामी जी ने जन्ता की इस्तिमाल के लिए बहुमंजला इमारत बनाने की हमें अनुमती दी है बंद करो ये पकवास तुमने जन्ता को भेड़ बगरी समझ रखा है कसीनों बनाएंगे ये लोग उससे जन्ता का भला होगा क्या कौन है किसने तुम्हें ये बनाने की परमिशन दी बोलो देखिए सूरी नारायन जी सरकार को हम चलाते है बिना जिम्मेदारी लिए कोई भी कदम हम नहीँ उठाते हैं दोस्तों आपको पता है उस जमाने का धरमामुदी तालाब आज का कैमपा गोडा बस ٹैंड है संपंगी तालाब जो आज का स्टेडियम है चलगड तालाब गोल्प स्टेडियम है सोले तालाब फुटवाल स्टेडियम है, सिद्धी कट्टे तालाब हमारा केर मार्केट बना है, नजने कितने तालाब डेवलप्मेंट के रूप में बदल चुके हैं, तो बताईये इन चीजों का इस्तेमाल कौन करता है, हमारी प्यारी जनिता ही करती है ना, देख ये सूरी नाराण जी, बेकार में टांग अडाने की कोशिश मत करो, ये सरकारी काम है, इसमें अडंगा डालोगे, तो अरेस्ट हो जाओगे, सही कहा, लेकिन वो नहीं, तोम, पबलिक के बीच, एक मंत्री को अरेस्ट करने की हिम्मत है क्या? सिर्फ अरेस्ट ही नहीं, तुम्हारे सारे ठिकानों पर रेड भी मारूँगी, और इलीगल बिल्डिंग्स का डिमॉलिशन भी करवाऊँगी, तुम जैसे चोरों को पबलिक के सामने नंगा कर दूँगी, तब ही, तुम्हारी आउकात क्या है, ये जनता को पता चलेगी, किसकी आउकात क्या है, ये अभी पता चल जाएगा, मेरी आउकात क्या है, ये जान कर ही, जनता मुझे चुन कर लाती है, लेकिन तुम्हारी आउकात क्या है, ये भी सबको पता चलना चाहिए, चार मवालियों को पाल कर, सरकारी जमिन हडपने वाले तुम जैसे चोरों से, मुझे अपने आउका जानने की जरुवत नहीं है बिल्कुल, हम तो कुछ नहीं कहेंगे सब कुछ जनता ही कहेगी ये मैडम, बिल्डिंग डिमॉलिश करने की दमकी देकर अपता वसूल करती है एक तो ठीक है, हम दो-दो फ्लैट कैसे दे सकते है महीनों से जाज परताल चल रही थी और सारे पेपर साइड निकले फिर भी मैडम, बिल्डिंग नहीं बनाने दे रही सेंचूरी से एरपोट का रास्ता बनवाने में इन्हों ने कितनों आपता वसूला था पता है अभी कुछी सेकेंड के अंधार पूम मिनिस्टर साहब का फोर आ जाएगा हलो इसकी बातों पर यकीन मत कीजिए यह इसी का किया धरा है सुनो महाशे जरा चुप रहो केमपे गोडा के नाम से जो खेल तुम लोग खेल रहे हो भले ही जनता वो नहीं समझ रही लेकिन केमपे गोडा जी की आत्मा तो सब समझ रही न चिलाओ मत उस एगरिमेंट को इधर लाओ देखो सभी लोग देखो इस एगरिमेंट को गौर से देखो जिस जमीन के लिए यह इंसान हमसे बहस कर रहा है उसी जगे पर कैशीनो बनाने के लिए राजी होकर एगरिमेंट किया है इनहीं की कमपनी ने और इस पर खुद इनकी भतीजी ने साहिन किया है अब कुछी सेकेंड में वो यहां आएगी और भूमी पूजन करेगी सुनो मैडम आज के बाद इस जगे के बारे में कुछ भी कहने के तुम्हारी आउकात नहीं तुम्हारा ये रंड तंत्र है तो मेरा श्री अंत्र है एए कैमपे गोड़ा जी की किरिवान पे हाँ डाल रहा है तु अब तुम में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा इस कैमपे गोड़ा जी के डर से इस जगे को छोड़ दूँ क्या देखो कैसे खामोश खड़े हैं अब तुम भी खामोश हो जाओ यहां कौन माई का लाल है जो हमें रोकेगा चलो बजाओ रहे कारे करम को हम आगे बढ़ाएंगे चलो आव सब Louis Sir! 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 अजय को एंचान। कर दो आओ मेजम अगर एक इंच भी आगे बढ़े तो सब को काट कर रख दूंगा कौन है रे तू केमपे गौड़ा छे दामिट अब पीजे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता मेरे अगली अपनी हेकड़ी दिखा कर उसने मेरा काम रोख दिया उसे धूल चटाने के लिए मैं भी किसे भी हद तक जा सकती हूँ बिलकुल यह सब तुम्हारे ताओ जी कहीं किया कराया है अब मेरी ताओ ही क्या पूरा बैंगलोर भी मेरे खिला क्या हलो केमपे गोड़ा के जैनती के दिन उस जमीन पर चंता के बीच भूम पूजन करवाऊंगा यह तुने कहा था याद है कहा तो था आप बूलेट खाने की हैसियत वो कपका पा चुका है लेकिन बुलेट चलाने की हैसियत अब देरी नहीं रही तलवार की धार चखाने के कोशिश कर नाकामियाब हुआ तो बुलेट उतारने के लिए मैं खोद आऊंगा ठीक है आडियक्स बाई इस वक्ट जो अपार्टमेंट उसने जिस जगे खड़ा किया है उसका सुबूत सिर्फ जुबानी बोली पर है पेपर पर कुछ भी नहीं है उस टैशी से तलवार नीचे कैसे गिरी फिर मैंने उसे क्यों उठाया मेरे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा सर तलवार तुने खुद नहीं उठाई बेटा उन्होंने ही तुझे दिया है हाँ बेटा अगर तुम उस वक्त उन्टा काम में ही रोकते तो इस जमीन पर वो कब कर लेते हैं बिल्कुल उस तलवार को उठाते ही मेरे शरीब में कुछ अजीब से हल चल हुई ऐसा क्यों हुआ मैंने ऐसा क्यों किया अब भी कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ अम्रीज ये काम तुम्हारे ही हातों से होना है ये इसकी शुरुवात है सर शुबह शाम आते जाते मैं उस स्टैचु को देखता रहता हूँ फिर भी उनके बारे में कुछ नहीं चान पाया तो फिर उनका काम कैसे कर पाऊंगा मुझे लगता है मेरा यहां आने का मकसद कुछ और ही है वो तुम्हारा मकसद है और ये केमपे गाउडा जी का अम्रीश ये मिट्टी कुरुक शेत्र की रणभूमी की तरह है खून की प्यास से तणप रही है शैतालों के नाश के लिए वो तलवार अपने आप निकल कर इस धर्ती पर गिरीते इसके ये धर्ती अब उन दुश्मनों का खून पीकर ही रहेगी तब ही इसकी प्यास मुझेगी और ये काम तुम्हे करना है अम्रीश तुने जरा गोर से देखो और अपने दिल से पूछो उसके बाद कोई फैसला लो आज से तकरीवन पांच सो साल पहले बाप रे बाप उनका इतना पड़ा इतिहास है ये मुझे पता नहीं था सर केमपे गवडा जी का बनाया हुआ ये शहर माफिया क्या हाथों मैं ऐसे ही दे देख्या उस दिन की घटना के बाद ये साबित हो गया है कि माफिया और क्राइम की जड़े कहां तक पहुँच चुकी है मेरी सस्पेंशन के वज़े से ओपरेशन केमपे गवडा रुकना नहीं चाहिए जब हमने मिनिस्टर के बिल्डिंग का डेमलूशन किया तब उसके नीचे से इलाश मिली शांति जांति इस यहां में तेरे लिए ही आया था तुई पुझे जोड़कर चलिए काम उक्षा तानुक आई है तुनों नहीं भार रहा है तुई शेता लोग मज़दों की बाली दे रहे हैं जोड़ना मत बेटा अमरिश तुम जिस मकसद से यहां आए हो उसे रोकने के लिए ही वो लोग ये खेल खेल रहे हैं तुम्हारी बनाई हुए बिल्डिंग को वो माफिया तुमसे छीनने की कोशिश कर रहे हैं अगर ऐसा ही चलता रहा तो सुचो आगे क्या होगा सुन बेटा मरने वाले अपने तुझ से इंसाफ माग रहे हैं अब उठा ले तलबार अमरिश तु दोस्ती जितनी अच्छी निभादा है अच्छी दुश्मनी भी निभादा है ये तिखा दे उन शेटानों को अच्छी दुश्मनी भी निभादा है काल भैरव ख्षित्र रक्षक मतलब इस ख्षित्र की रक्षब तुम्हारी जिम्मेदारी है इस इलाके का मालिक शैतानों को धूल चटाने के लिए तुम्हारे रूपे लौट आया है अजनननन तुम्हारे लिए यावफे लगताने के लिए टी अईला है कि अच्छे अधोर है इंचे को बुजे बारने के लिए रहा है अरे इंस्पेक्टर साब आप देख क्या रहा है और मुझे बचाओ वो बुजे बार देगा अरे बुझे बचाओ उसे शूट कर दो यह क्या बढ़ा रहा है रहे शूट करदो उसे पापने आगिया वो कैम्पे गोड़ा अरे पापने देखो वो आ गया अब मैं नहीं बचूगा अरे तुम लोग क्या देख रहा हो मुझे बचाओ अरे कुछ तो करो अरे जोड़ दो मुझे मुझे बचाओ हलो कौन है केम्पे गोड़ा तुमने क्या सोचा था कि जैसा तुम चाहोगे वैसा करके तालाब के उपर कबजा करोगे अब तुम्हारी जिन्दगी भर की कमाई को मैं हड़प कर जाओंगा यह सब इतना आसान नहीं है मेरे चोटे मेरा सामराज्य बहुत बढ़ा है तेरी तलवार की धार से जो बली चड़े हैं वो मेरे सेना के मामूली सिपाही थे सेना पती कोई और है चाहे वो जो कोई भी हो तुम्हारे वज़े से हमारे जितने लोगों की जाने गई हैं उसका बदला में तुम्हारे खुंचे लोगा जाहे कुछ भी हो जाए उसे खत्म करने के बाद ही हम अपने अगला कदम उठाएंगे वो लाशे मिलने के बज़े से ही इस मैटर को मीडिया ने इतना उचाल दिया पुलिस टेशन में जो लाशे गिरी हैं वो हमारे लोग है यह खबर उससे बड़ी है उसकी कोई फिक्र है क्या पुलिस वाले मरते हैं तो मरने दो वो हमसे ज्यादा ताकत वर हो रहा है अब पुलिस डिपार्टमेंट हमारी मदद नहीं करने वाला अंतित है उसका शीष गिरने तक अपने अपने शीष समभाले तो आदी उत्तम होगा मैं उसे नहीं छोड़ूगा बैंगलोर के सारे गुंडों के लिडर को इकठा करके उसके लिए नाकाबंदी करवा दूँगा कुछे दिनों में तुम्हें खबर मिल जाएगी कि वो इस दुनिया में ही नहीं रहा अगर हम उस गेम पे गोड़ा को यू ही छोड़ देंगे तो वह के हमारे सिर पे बैठ जाएगा आने दो उसे आने दो हमारी सारी तलवार को उसके खून का मज़ा चखाकर उसके नाम का रखता भी शेक करवाऊंगा उससे पहले तुझे तलवार मैं दिखाऊंगा हम भागने वाले चुहों मैंसे नहीं हैं आज हम लोग साब मिलकर यहां खून के नदी बहा देंगे मैंने खून की नदी में इतेरना सिखा है और आज तुम्हें उसी नदी में डुबाऊंगा यहां का राजा एक ही है केमपे कोड़ा काट डालो इसको यहां कर गरी मैं राजैने मैं रारो प् air झाल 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 झा ब हुर सकते हे अजह धचित जा सुछिуса लाइँ याइँ ऑमाय खराइँ हरे नोगोज कियो अपोर को आजकी ताजहा खबर केमपे गउडाजी की तल्वार से 1975 शहर के गुंडो का संहार हुए शांती सुख्षचैन हराम करने वाले सेक्डो गुंडे आज केमपे गउडाजी की तल्वार की धार से अपनी जान से हाथ दो बैठे हैं अलो RDX, रेड़ी नहीं रहा वाट भाई, उदर देखो यह जलो जलो अलो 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 उना यह वृ की झाल झाल बिंगलोर के नाजा इस तरीके से जब्द किये गए ताला आप जमीन और कुएं वापस करो रूल्स और रेगुलेशन्स मैं नहीं जानता इस मैप में जितनी भी इलिगल प्रॉपर्टीज है उसे कवर करो केमपे गोड़ा जी के राह पर चलने से ही बैंगलोर क्लियर होगा वरना तुम खुदे क्लियर हो जाओगे अबरीश सर ये सभी हमारे बिल्डर एसोसीशन के मेंबर हैं हां हमारे एसोसीशन में आपका नाम जूड़ जाए तो हमें किसी को हपता नहीं देना पड़ेगा सर आप जो रेट फिक्स करेंगे हम उसी रेट में फ्लैट बेचेंग करेंगे ये अपार्टमिनट की जगा है वो ही लिगलै ये रहे पेपर्स चल बह प्रक्राट टो मिजा रोकने के कोशिच करेंगा जान बचा कर जमीन गवाना चाहता है या जान गवाना कर जमीन बचाना, फैसला तू ही कर. भाई, वो केमपे गौड़ा तो हमारी सारी इल्लिगल प्रॉपर्टीज को सील करवाता चला जा रहा है। इसी तरह हम देखते रहें, तो वो हमारा जी ना हराम कर देगा। भाई, RDX से कहो कि जल्दी कुछ करे, सोते जाकते तो मुझे वो केमपे गौड़ा ही दिखाई देता है। RDX, तुम कहाँ है मेरे यार, कहाँ हो। अरे यार, हमारी मौत की खबर के बाद ही आओगे क्या। उसके नाम की बुलेट रेड़ी है, सिर्फ ट्रिगर दबाना बागी है। अरे उसके लिए भी और टाइम चाहिए क्या RDX। नहीं, मैं खुद आओँगा। कब आओगे। जब वो बुलाएगा। जब वो बुलाएगा। इस बार के असोसियेशन के चुनाओं में अध्यक्ष पद के लिए चुना गया है अम्रीश जी को। जब वो बुलाएगा। झालाएगा। बुलाएगा। अम्रीश ऐसी बेलगाम लड़कियों को काबू में करने के लिए रियल एस्टेट के बिजनस की लगाम तुम्हारे हाथ में होनी चाहिए बेटा कॉंगर्चुलेशन मुबारको सर्फ कॉंगर्चुलेशन बहिया रियल एस्टेट में इतना बदलावा जाएगा ये मैंने कभी सोचा नहीं था और ये सच भी है इसमें केंपे गुड़ा जी की ताकत जो है जाओ जी अपनी भती जी से ज्यादा आपको वो कह रहा हो गया है किस भती जी की बात कर रही हो जो अपने घर के इज़्जत और अपने खांदान की परंपरा का लिहाज किए बिना और मेरी चद्व जहित को दर किनार करते हुए पूरी जनता के सामने मेरे नाम पे कालिक पोद्दे और मेरी इज़त को भरे बाजार नीलाम कर दे उस भती जी की अपने इज़त की परवा किये विना उसने मेरी इज़त में आच नहीं आने दी उसने मेरे माथे पे पुती कालिक धोई है इसलिए वो मेरे लिए मेरी भती जी से बढ़कर है इसलिए मुझे उस कुरसी से उतार कर उसे उस कुरसी पर बिठा दिया देखते जाएए, अब मैं क्या ख़रती हूँ बैठाने वाले हम कौन है और उतारने वाले तू कौन ये जरता का फैसला है जब तक जनता का आशिरवाद साथ है उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा कोई भी शक्ति उसे नहीं हिला पाएगी मैं कसीनो हर हाल में बनाकर नहूंगी इंटरनाशनल लेवल में टॉप पर आकर दिखाऊंगी इसके लिए आपका वो सो कॉल्ड अम्रीश वही वो मजदूर जो जुद्धा की जान लेने वाला एक गुंदा है अब एक अलफाज तेरे मूँ से उसके खिलाफ निकला ना तो त अश्ट्य एं का हो गया मंत्री जी का है पोन की है काम निकला तो हमरी याद आई अच्छा बताये बताये का काम है आपको ठुमका लगाना है कि हमरे से लगवाना है अरे तुम क्यूं ठुमका लगाओगे यार, उसके लिए हमारे पास बहुत से लोग हैं, तुम तो सिर्फ सौधा के बारे में सोचो सौधा? इस वक्त RDX एक नया स्टील प्लांट लगाने का प्लान बना रहा है, उसने तेरे एरिया को सेलेक्ट किया है और उसके लिए दो हजार एकड जमीन की जरूरत है, एक हजार एकड तो मैं सरकार के जरीये इंतजाम कर लूँगा, बची वी एक हजार एकड तुम्हें वहां के किसानों से छीन कर लेनी होगी इकाम हमरे लिए कौनों बड़ी बात नहीं है मंत्री, निशोड लेंगे इप पूरा इलाका का, राजा है तुम्हारा इदोस्त बिहारी, हमारे एरिया में हमरा ही हुकूमत चलता है, इप पूरा जीला हमरा है, बलक जपकते हम जमीन हडप लेंगे कब भड़ अपना है बोलो, जितनी जल्दी ये काम कर दोगे, उतना ही अच्छा है माता काम देनू, कितने प्यार से खिला रही हूँ, तुम्हें क्यों नहीं खा रही हो, चलो खा लो ना मुझे एक अच्छा सा लड़का तो दिला दिया तुमने, लेकिन उसमें अक्ल नाम की कोई चीज ही नहीं है, खुबसूरत प्रेमे का शादी की उम्र में भी भटक रही है, लेकिन उसे किसी बात की फिक्र ही नहीं है, चलो वो तो मेरी तरफ देखता ही नहीं है, तुम तो क्या, प्यार करने वाले तालाब के किनारे, सिनिमा हॉल, पार्क ऐसी जगह उपर मिला करते हैं, और हम माठ में संगीत विद्याले, गौश आला ऐसी जगह उपर मिलते हैं, क्या किसमत है, शुप रो, इसमें घलत क्या है, धर असल सच्छा प्यार तो ऐसी जगहों पर मिलत देखा, यही बात समझनी आती तुम्हारी, तुम्हें जानवरों से जितना प्यार है, उतना मुझसे क्यों नहीं है, अरे बिल्कुल है, लेकिन इन बच्चों पर मुझे थोड़ा ज्यादा है, तुम तो अपने प्यार का इजार कर सकती हो, लेकिन ये तो बेजुबान है, कै घर का मालिक सदा खुश रहे, यही दिल से दुआ करते हैं, तुम अब ये कंप्लेंड करना छोड़ दो, और अपना प्यार पाने के लिए इनसे प्रार्थना करो माता काम धेनू, मुझसे गलती हो गई मा, सब लोग तो शादी के बाद मठ में जाते हैं हाथ जोड़ने के लिए, लेकिन हमारा प्यार तो मठ से ही शुरू हुआ है भागवान के लिए हम दोनों को एक कर दो मा, ये तुमसे मिलने रोज आएगा, तुमारे इन बच्चों को भी ऐसे ही प्यार करेगा हम इंसानों के पाप्त होना प्रभूर हुएना, हमारा उध्धार करना है, गुरुवे नमा हरो को अरे ? मेरे गले में हीरा था, वो कहाँ चला गया ? वह पर अचारत असे कैसी कायब हो सकता हुआ ज़िए हाँ अब ही तो वो गले में ही था, आद जोगवे, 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 है उष्वडाव, जोगवे हैं , मैंने क्या पाप किया था आपने कोई पाप नहीं किया सर्थ, यहां पैर रखने वालों के सारे पाप दुल जाते हैं, यह तुंग भद्रा नदी सारे पापों को धो डालती है, पुर्ण्य करने वाला हमेशा किसी चीज़ को अपने पास नहीं रखता, यह लीजे अम्रीश, मेरा ऐसा विचार है कि तुमारे कारे छेतर का और विस्थार होना चाहिए, गुरुजी के आशिवाद से गौश संख्या में वृद्धी हो चुकी है, उसके उपरांग मैंने सुना है कि 15-20 गौले अपने गायों को लेकर यहां आ रहे हैं उन्हें आने दीजिए गौरुजी, मेरी गौशाला मेरे लिए गोकुल है, मैं सब की सेवा करूँगा, कल्यान शुभंभवा, गुरुजी के चर्णों में हमारा कल्यान, शुभंभवशिवा, सब गुरुजी का शेवाद है, अम्रीश, नमस्ते से, तुमने मुझ पर बहुत बड़ा हैसान किया है, इससे पहले कि मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करता, तुम वहां से चले गए, मैं इतना बड़ा इंसान नहीं हूँ से, इस मंदिर में आने वाला हर एक भक्त, निराशोकर नहीं जाना चाहिए, ऐसे में अगर आपका अनमोल हिरा खो जाता तो ये दुख आपको जिन्दगी भर सता था, इसी लिए उस महापुरुष ने आपको अनमोल हिरा लोटा दिया, मैं तो सिर्फ एक जरिया हूँ, आपको जितना भी शुक्रिया अदा करना है उस महापुरुष का कीज़, ठीही कर बेटा, माना कि ये महापुरुष का ही का लेकिन उसे पूरा, वो तुम्हारे हाथों करवा रहे हैं, इधर लाओ, एक छोटी सी भेटा बेटा, इसे स्वीकार कर लो, नहीं सर, मैं पैसो की इज़त करता हूँ, लेकिन लालच नहीं करता, दुनिया में इंसान पैसो को कमाता है, नकि पैसा इंसान को, इतनी छोटी स उम्र में तुमने बहुत ग्यान प्रात्त किया है, बेटा, उनकी कृपा ही ऐसी है, एक साधारन इंसान भी खास बन जाता है, आप जिस भी मुराद को लेकर यहां आये थे, उसे इनके सामने रख दीजिए, वो आपके मुराद जरूर पूरी करेंगे, ये एश्वा, हम ये तो बहुत खुशी की बात है, लेकिन तुम्हें छोड कर जाने का मन नहीं कर रहा है, क्यों, मठ में रह रहा हूं तो सन्यासी बन जाओंगा, ऐसा डर लग रहा है, डर तो लगेगा ही न, मैं नहीं रहूंगी तो मठ में ही रहकर, सच में सन्यासी बन गये तो, किसे पत ए सुनो, शेव पार्वती जी के भी दो बच्चे थे मैं एतनी सीरिसली बात कर रही हूँ तुम्हारे साथ अमना फ्यूचर डिसाइड कर रही हूँ और तुम्हें मजाग सूच रहा है ठीक है ठीक है देखो, सच्चा प्यार आग से भी नहीं डरता वो प्रेमियों को प्यार की भावना देता है लेकिन जलाता नहीं है अच्छ सुनो, इस पूरी स्रिष्टी को और हर जीव को ब्रह्म्हा ने बनाया है लेकिन प्यार को इस दिल ने बनाया है और एक बार प्यार ने जन्म ले लिया तो उसे मिटाने की शक्ति तो शिव भगवान में भी नहीं है, हम चाहे कितने भी डिस्टब हो जाएं, पर प्यार कभी डिस्टब नहीं होता है, हमारा प्यार तुम्हारे पढ़ाई के बीच में नहीं आना चाहिए, फर्स्ट एजुकेशन, बाकि सब बाद में, ठीक है ना? तुम सब को हम यहां कहे बुलाये हैं, यहीं सोच रहे हो ना? अपने गाउ में इस टील फैक्टरी लगने वाला है, तो मुख्य बात ही है कि फैक्टरी लगाने के लिए हम लोगों को 2000 एकर जमीन चाहिए, 1000 एकर सरकार दे रही है, और 1000 एकर हमें देना होगा, हम जमीन नहीं देंगे, अगर जमीन नहीं दी, तो इस गाउ कोश्मशान बना दूँगा, यहां जो पहली लाज गिरेगी, वो तेरी होगी, ए अमरी, हमरे काम के बीच में मता, परना अच्छा नहीं होगा, आना इस बात से मेरा कोई मतलब नहीं, फेर भी मैं इससे जुड कोश्मान देगी लाज के टाउ लाज के लाज काल ङाई होगा, अबागा नहीं होगा, अफे होगा, अबागा, इस अविधे लोगा, ओंधे लाज जाना यडिए जाए, इस जाए! कर दो कर दो बthe ततक सिอज़ झाल ईंद रस कर दो झाल कर दो वह कर दो कर दो Impa ह कर दो कर दो लाट लाटना शऑ़ सरे की लाटना रिहार को अ시다 भर भी लाटना में अचानए के की की लिए्ट ठ Leaf ओिभे न की लिए और लेकंजी लाटना शर terrific सब इट, इसे सब तर्फ़ेज बता है, देखेए मेडम हमरे आदमी को कितना मारा है देखिए, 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 एक ही गाउ की होकर आपस में इस सरह लड़ते हो, हाँ? एक ही गाउवाले हैं यह हम समझते हैं, मगर यह पहलोवान नहीं समझता। किसी को भी नहीं है। वही मुझे देंगे। अगरीश, तुम जरूर चीतोगे। लेकिन गुरू जी वो… सुनू, तुम आज ही बैंगलूर जाओ और सूरे नारैन जी से मिलो। गुरू जिए वो मैं… आप मेरा जीवन है ये मैं जानता हूँ जल्द से जल्द आप मुझे अपने मठ में बुला लीजिएगा आशिरवाद दीजे ईश्वर सदा तुम्हारे साथ है कल्यान होगा जाओ ईश्वर इसकी पदद करना तुम सब को छोड़कर जाने का मेरा भी दिल नहीं कर रहा है लेकिन वक्त और मजबूरी चुनाती को स्विकार किया है सारे भगवान तुम्हें बसे है काम अधेनू होतो सब मुझे आशिरवाद मैं जल्द ही लोटाऊंगा काम अःस्ट मैं आप सब कहां जा रहे हो? भले मेरी वीधी में लिखा हो, फिर भी चुपचा बैठने से कुछ नहीं होगा ना? हम भी तुम्हारे साथ महनत मजदूरी करेंगे, और जो चार पैसे कमाएंगे, उनमें से कुछ बचाएंगे भी, इनकार मत करना. अमबरिश, तेरे सिवा, हमारा कौन सहरा है बेटा? हम सब को भी अपने साथ ले चलेगा न बोल. एक इनसान को पहचाने बिना उससे गमंड की तराजू में तॉलना बहुत बड़ी भूले. तुम्हारे चैलेंज को एक्सप्ट करके वाज कहां से कहां पहुँच गया पूरा शहर उसके साथ है वो लोग महज मजदूर नहीं है लक्ष को हासिल करने के लिए हम सब को वक्त के साथ बदलना चाहिए देखो बेटी, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है तुम ये घमंद और पागलपन छोड़के उन शैतानों के गुरुप से वापस लोटाओ देखो बेटा, जीने के लिए इंसान को रोटी की ही जरुरत होती है तौलत उस भूख को नहीं मिटा सकती स्मिता, अब तो तुम बात समझ जाओ बेटा स्विस बैंक में अकाउंट चाहिए या उस्ट्रेलिया में आइलेंड चाहिए बोलो, लेकिन रियल स्टेट को इतना मत गिराओ इससे हमारी वैल्यू कम हो रही है तुम्हें जो चाहिए, वो इसमें है ये लो, ये है तुमारी वैल्यू जनम मा देती है, विद्या गुरू देते है अकल बाप देता है, जिन्दगी हमारी है और मौत उपर वाला देता है लेकिन इमान ये अंब्रीज देता है आजकल बैंगलूर बहुत बदल गया है इसके बारे में आप क्या कहना चाहिए है मैं? देखिए हमारा संगर्ष है सच्चाई का आईना दिखाना और इसका श्रेज आता है केमपे गोडा जी हम शांति पूर्वक इस कारिक्रम को जारी रखेंगे लेकिन हाँ, केमपे गोडा जी ने एक ग्रंतिकारी इदिहास रच दिया है यह अम्रीश केमपे गोडा कैसे बन गया? केमपे गोडा एक डर है या सच्चाई? दोनों, वो मानने वालों पटेपेंट है जो प्यार से हाथ बढ़ाता है, उसके लिए वो अम्रीश है और शेतानों के लिए वो केमपे गोडा है आपने जो केमपे गोडा आपरेशन शुरू किया था वो पूरा हो गया है? अभी नहीं, लेकिन काफी हद तक पूरा हो चुका है इसलिए आज बैंगलोर में इतना बदलाव आया है अब हम उन सभी लोगों को नोटिस भेज रहे हैं लेकिन इस बदलाव के नाम पर चारों तरफ खून खराबा ही हो रहा है क्या ये गलत नहीं है? जब जब धर्म युद हुए हैं, तब तब खून की नदियां बही है और वो युद श्री राम के युग में भी हुआ था, श्री कृष्न के युग में भी हुआ था और आज केंपे गोडाजी कर रहे हैं, और उनका ये प्रयाज सिर्फ सच्चाई को बचाना है, और कुछ नहीं मतलब आप इसका समर्थन कर रहे हैं, अगर ऐसा है तो ये फैसला जंता पर छोड़ देते हैं हम बहुत दिनों से बढ़ भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं, और उनकी हर हरकत पर नजर भी रख रहे हैं, मेसेज के जरीए आप लोग हमें अपनी राय बेच सकते हैं इस सब काहंगा महो रहा है, हलो आडियक्स नहीं चिलाओ मत, कुत्ते के भॉंकने और शेर की दाहाड में बहुत फर्क होता है राय चुर के मेरे स्टेल प्लैंट को रुकवा कर, तुने बहुत बड़े खलती की है और अब, मेरे कैसी नो प्रजेक्ट को भी रुकवा दिया एय, तु क्या बैंगलोर को सुधारेगा तु साक्षात केमपे गोडा क्यों न हो फिर भी, मैं किसी भी कीमत पर वो जगे नहीं छोड़ूँगा हर हाल मैं कबजा करूँगा केमपे गोडा के नाम से क्या बिगाड़ पाया है तू मेरा पार्टनर बन जा मिलकर राज करेंगे हम दोनो बैंगलोर के रूलर सिर्फ केमपे गोडा है तू कहीं और बैटकर बैंगलोर में पतंकी उड़ा रहा है तीरो माज़ा मैं ही काटूँगा मतलब पूरे बैंगलो शहर पे अकेले राज करना चाता है दफन कर दूँगा तुझे पहले इस मिट्टी पर कदम तो रख के दिखा फिर दफन करने की सोचना अब मेरी बात जरा ध्यान से सुन मैं तुझे ग्यारा दिनों का समय देता हूँ और बारवे दिन मैं दूँगा तुझे डेडलाइन उससे पहले तुमारी सारी नाजा इस प्रॉपर्टी स्टेट गवर्मेंट के हवाले कर दो वरना उसी दिन तु हो जाएगा टे तुमारी इतनी हिमत मेरी प्रॉपर्टी को सील करवा रहे हो मैं अब एक मिनिट भी इस अग्रिमेंट के लिए राजी नहीं हूँ अभी क्या भी इसे कैंसल करो अरे शांत हो जा मैडम हमने कभी तुमारे नाम का टिकेट बुक किया ही नहीं जो कैंसल करो मल्टी करोर प्रॉपर्जेक का अग्रिमेंट है बड़े बड़े लोग जब अग्रिमेंट में साइन करते हैं तो छोटी छोटी बाते पढ़ना भूल जाते हैं इसमें जब टर्म्स अन कंडिशन हैं उनके मताबिक फाइनांस से लेकर सारी छोटी बड़ी जिम्मेदारी आपकी है ऐसे में अगर किसी भी वज़े से वो प्रोजेक्ट शुरू नहीं हो पाया तो आपकी कंपनी से लेकर सारी इम्मुवेबल और इम्मुवेबल प्रॉपर्टी को जब्त कर दिया जाएगा ऐसा आपने खुद इस अग्रिमेंट पर साइन किया है मेरे साथ इतना बड़ा थोगा किसी को नहीं छोड़ूंगी तुम में से किसी को नहीं यू राव टू पर दिया मेडम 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 कागजात पर दस्थकत का मतलब आप हमारे कब्जे में है कजया ऐसा कारे तो हम करते ही रहते हैं तुम्हारे ताओंजी हम लोगों को सडग पर लाना चाहते थे ना लेकिन उस बुढ़ी की भती जी को हम अपने कभजे में रखकर उसे कैसे सडग पर लाते हैं देखती जातों क्यों मैडम, तुम तु अभी तक डॉलर में ही असनाहन करते आई हो ना, लेकिन अब रुपिया, रुपिया के लिए हम तुमसे कैसे भीख मंगवाते हैं, ये तुम देखती जाओ, लेकिन उससे पहले हमें तुमसे एक फाइदा उठाना है, कंपे कोड़ा। मैं एक मामूली इनसान था, लोगों ने मुझे आपकी जगह बिठा दिया, मैं उस नाम को बचा पाऊंगा या नहीं, लोगों के विश्वास को निभा पाऊंगा या नहीं, ये मैं नहीं जानता हूँ, इस जगह के लिए में ठीक हूँ, ये भी मैं नहीं जानता, सिर्फ मताय रास्ते पर चल रहा हूँ, अगर कोई भूल हो जाए, तो मुझे माफ कीजिएगा चनता तुम में केमपा कोडा को देख रही है, और वो सच भी है, विश्वास से पढ़कर कुछ नहीं है, इस थान के लिए जब मैंने तुम्हें चुन लिया है, तो फिर सवाल खड़ा करने का हक किसी है? किसी को नहीं है, देखो, मैंने बैंगलोर शहर बसाया, इंसानों के रहने के लिए, हैवानों के लिए नहीं, इंसान जब अपनी हद भूल जाता है, तो प्रकृती उसे सबक सिखाती है, जब प्रकृती पर विप्दा आती है, तो युग पुरुष को चन लेना ही पड़त है, सुनो, मेरी तलवार उठाने की हिम्मद सिर्फ तुम में है, लेकिन इस तलवार की धार को रोकने की हिम्मद किसी में नहीं है, जाओ, इस धर्म युद्ध में जीत तुम्हारे ही होगी, फोल कम भाई, नमस्ते भाई, अब मैं यहां आ गया हूँ, पता चल जाएगा कि मैं खौन हूँ प्लीज कूल, माई बॉइस, वो कहा है, वो कहा है, गुराउन में हुआएद उस कैम्पे गोड़ा की कहानी खत्म करके, फिर तेरे ताहू को और तुझे, हम एक फिनिशिंग टाच देंगे तेरी इतनी हिम्मत, पहले मेरा हाथ खोल, फिर बताती हूँ ए मंत्री, लड़कियों पर हाथ नहीं उठाया जाता, सिर्फ जहलाया जाता है कहना RDX, यह मुझसे यह सवाल कर रहे थी, कि तुम्हारा RDX मरद है या नहीं एए, यह बात तुने पहले क्यों नहीं बताई अगर मेरी मरदानगी को लेकर इसके मन में कोई सवाल है, तो जवाब तो देना ही पड़ेगा नाइस फिगर नाइस स्ट्रक्चर मदहोश कर देने वाले खुश्वू है, बहुत मजाएगा वाह, केंपे गोड़ा नाइसा विप्स बवह जगने पनaug झुट जब मıllशगा में एक जब हो एक कुर स्वा, हुई जग表 में जब जगर हमगी जग देफ 156 कर दो हाद उेसे हैं कर दोन ऐनो अ कर दो हो सकता है कर दोन आई मैं तुन संहीं तुन सा भून तुन संहीं तुन सा लख शार दून भाई भाई इसे शूट करना होगा ये सारे लोग हमारी तरफ आ रहे हैं वाह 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 तुझ जैसे आदमी के पीछे इतने सारे लोग खड़े हैं मानना पड़ेगा तुझे फैक्ट्री में ही बुलेट डाल देता लेकिन तेरी हिम्मत देखने का मन कर रहा था ये तलवार उठाने के हिम्मत सिर्फ तुझ में ही क्यूं है किसी आउर में क्यूं नहीं है हम बरीश के अंदर जो टाकत है वो किसी शेर से कम नहीं है अबढ़ो, तेरा घमंड अभी तक नहीं क्या क्या मैंने तुझे उस दिर में संजाए था हिस्ट्री क्रियेट नहीं होती है, रिपीट होती है देख ले, तेरे सामने केम्पे गोणाजी खुद ख़़े है सुला दूंगा सबको इस RDX के पास, सिक्स सेंस नहीं, सेवन सेंस है इस जगे के चारो तरफ RDX बॉम फिक्स कर दिये गए है कोई भी अपनी जगे से हिला थो, याद रखना ये है RDX बॉम, अब ये सब लॉम अगर मैंने इस बटन को फ्रेस कर दिया, तो सब के सब खलास आई, सूपर बेटी अगर ये लड़ाई सिर्फ तेरे और मेरे बीच में, इन बाकी लोगों को बीच में मतला अगर इनको कुछ हो गया, तो तेरे साथ कुछ और ही होगा है, वो सब का फैसला हम करेंगे, हाँ, अगर तू इस सब के जिन्दगी चाहता है, तो तू, वो महापुरुष की तरह जिन्दा समाधी ले ले अभीर, नहीं अगर तू जिन्दा रहना चाहता है, वे सब लोग मरेंगे बालक, आज तुझे जन्ता का रिन उतारने का अवसर प्रदान किया जा रहा है अपने लिए तू जन्ता की बली लेगा, या जन्ता के लिए तू अपनी बली देगा, ये तुझे सोचना है मुझे अपने आप से ज्यादा प्यारे, मेरे अपने लोग है बाब रे बाब, कैमपे गोडा, तू कोई सरकार है या फिर सरदार है, जो हम सब कुछ तेरे नाम कर दें, हमारी सांस से रोकेगा हाँ, है बेटा, जो इसे सबक सिखा दे तू इसी जगह पर पैदा हुआ था ना, और यहीं पर तेरा अंत भी होगा कोई बचाओ तूने हमारे बहुत लोगों का फूस आया है तेरा बचाओ, मत परो उसको महाल बंदा है कलूट माजी एक इंचागे बढ़ातो, यहीं जिंदागार दोंगा यही कहा था न, अब दे, किसी जगह पर हम तेरी समाधी बनाएंगे माजी माजी उस महापुरुष की तरह हाई, कोदो कड़ा महापुरुष है भाई महापुरुष है भाई माजी बेटा अमरेश माजी माजी झाल झाल हम जिसे गरीबों का मसीहा बनकर आये हुए देवता को इन शैतानों ने सिंदा समीन पकार दिया मेरा बच्चा आजी केमपे गोड़ा के जाने के बाद उसकी तलवार का यहां क्या काम उसे भी आज मैं ठिकाने लगा देता हूँ कर दो कि झायरान बंराया जब्यता रहारताना तायका आजद बंराया रान इल्राया रान बंराया अभाणा हाथ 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 कर दो जड़े हैं झाल को तो शाह development क में है। भे लो लो कर दो झाल प्रूंग है सब करणा दिया हम ठानों थे जहीं है है! हैंगा! अम्रेश तुमने इस चेहर का नक्षा ही बदल दिया तुम्हारा गाउन लोटना जरूरी है क्या वहां मेरे गौशाला इंतजार कर रही है और मेरे गुरुजी भी मैं चलता हूं अम्रेश बाई हापी जोएं चलता हूं अगर फिर से यहां माफिया कर तांडर शुरू हो गया तो उसे रोकने वाला यहां कौन है तब केम पे गौडा वापस लॉट आएंगे